हमने इंट्रोडक्शन देख लिया, Array का introduction, array declaration, array creation, array initialization, फिर सिंगल लाइन में इनिशियलाइजेशन, डिक्लेरेशन एंड क्रिएशन सब कुछ देख लिया। अब आया है हमारा सिक्स टॉपिक है एनोनिमस Array. एनोनिमस Array क्या है, काफ़ी कम लोगों को पता होता है एनोनिमस Array क्या होता है, तो अपन एनोनिमस Array हम अभी पढ़ेंगे। तो सिंपली अपना हर रोज का जो सीक्वेंस है फॉलो कर लेते हैं। एक java क्लास बनाते हैं, Array underscore seven underscore fifth six lecture है ना, तो सिक्स लेक्चर एंड फिनिश करते हैं। फिर हमारा कोड सेक्शन हमारे सामने जाएगा, इसमें से अननेसेसरी चीज़ें हम हटाते हैं, रिमूव करते हैं अननेसेसरी चीज़ें, एंड फिर यहाँ पे एक मेन मेथड बनाते हैं, public static void main string args। Okay fine. <clears throat> So बन गया हमारा अपना। यहाँ पे नीचे एक कमेंट बॉक्स बना लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ नोट डाउन करने के लिए, ताकि बाद में रिवाइज करने में हमारे लिए ईजी हो। ओके, तो सबसे पहले anonymous array, anonymous array, anonymous का नेम ही आप लोगों ने सुना होगा, काफ़ी लोगों ने सुना होगा, लेकिन I am definite sure कि एनोनिमस का मतलब आप लोगों को नहीं पता होगा। एनोनिमस का मतलब होता है कि जिसकी कोई पहचान ना हो, ठीक है, जिसे हम जान ना सके, जिसका कोई नाम ना हो। तो उसी तरीके से ऐसा कोई Array जिसका कोई नाम ना हो, मतलब जिसके पास कोई वेरिएबल नेम ना हो, उससे हम कह देते हैं anonymous array, right. Suppose anonymous array का डेफिनेशन है ना, an array without having name, without having any name is known as anonymous array, is known as anonymous array, ठीक है। द मेन पर्पस ऑफ, अगर मेन पर्पस देखा, the main purpose of anonymous array, anonymous array is to use, is to use instantly, मतलब इंस्टेंट यूज के लिए, अगर हमें तुरंत यूज करना है, बाद में हमें इसकी कोई ज़रूरत नहीं होती है, हमें इसकी कोई ज़रूरत नहीं होगी इन फ्यूचर, तो हम इसे एक एनोनिमस Array यूज़ करेंगे। इससे क्या होगा, मेमोरी वेस्टेज कम होगा, है ना। तो एनोनिमस Array ऐसे टाइम पे काम आता है कि जब हमें आ, कोई ज़्यादा टाइम नहीं देना है, कोई टाइम यूसेज ना हो, ज़्यादा टाइम यूसेज ना हो, कोई मेमोरी ज़्यादा मेमोरी लोकेशन होल्ड करके ना रखे, है ना, कम टाइम के लिए हमें यूज़ करना, तो हम एनोनिमस Array यूज़ करते हैं, ठीक है। अब एनोनिमस Array होता कैसे है, कैसे किसे कहते हैं एनोनिमस Array, मैंने तो बता दिया, डेफिनेशन से तो बता दिया कि an array without having name is known as the anonymous array. तो सिंपल जैसा डेफिनेशन है वही इसका एग्जाम्पल होगा। मैं एग्जाम्पल लेके आपको दिखाता हूँ। सपोज मैंने क्या किया, न्यू इंट एक एनोनिमस Array क्रिएट किया, है ना। इसमें क्या किया, तुरंत हमने वैल्यू को स्टोर कर दी टेन ट्वेंटी थर्टी, ठीक है। सो लेकिन आप इसको ऐसे डायरेक्ट नहीं ले सकते, तो इसको इसको हम किसी मेथड पासिंग मेथड के कोई मेथड पास कर रहे हैं, कोई आर्गुमेंट पास कर रहे हैं ना, किसी मेथड में यूज़ कर रहे हैं, मतलब हमें इंस्टेंट यूज़ करना है किसी चीज़ में। मैं एक छोटा सा एग्जांपल लेकर आपको अच्छे से समझाता हूँ, आपको अभी समझ में आ जाएगा। ऐसे डायरेक्ट यहाँ पे लिखेंगे तो नॉट ए स्टेटमेंट, अगर ये रहेगा, अगर सपोज अगर ये है तो ये एरर आएगी हमें कंपाइल, अगर डायरेक्ट हम ऐसे लिख रहे हैं कंपाइल टाइम एरर आएगा। एरर क्या होगा, not a statement, not a statement, statement, right, not statement type का एरर मिलेगा हमें। तो अब हम इसे एक छोटे से प्रोग्राम, छोटा सा एक प्रोग्राम बनाता हूँ, मतलब एक प्रोग्राम है जिसमें Array के सारे एलिमेंट का सम हमें प्रिंट करना है, है ना, उसका एक प्रोग्राम बनाते हैं हम और फिर उसमें एक एनोनिमस Array यूज़ करके देखते हैं, ठीक है। थोड़े थोड़ी बहुत चीज़ें कॉम्प्लिकेटेड होंगी, तो अगर आपको कॉम्प्लेक्स होगी तो अगर आपको समझ में नहीं आएगा तो नो वरी, बस आप, मैं यहाँ पे बस आपको एनोनिमस Array का यूज समझाना चाह रहा हूँ, इसलिए मैं एक छोटा सा एग्जाम्पल यहाँ पे लेता हूँ, है ना। तो पार्ट ऑफ coding है ये, आगे हम देखेंगे। तो मैं यहाँ पे एक मेथड बनाता हूँ, public static void sum name से एक मेथड बनाता हूँ जिसमें एक Array पास कर देता हूँ मैं, int array as a x, x एक Array ले लेता हूँ, एज ए Array मैं यहाँ पे पास कर देता हूँ। और फिर यहाँ पे एक वेरिएबल लेता हूँ इंट टोटल नेम का एक वेरिएबल लेता हूँ जिसमें जीरो वैल्यू इनिशियलाइज कर देता हूँ। फिर एक फॉर लूप चलाता हूँ मैं, फॉर लूप में एक वैल्यू लेता है int i is equals to zero, मतलब आई जीरो से स्टार्ट कर रहे हैं। फॉर लूप तो सबको पता ही होगा, and i is equals to zero and i should be less than x dot length. यहाँ एक्स क्या है, यहाँ एक्स हमारा क्या है, Array है जो हम पास करेंगे, कहाँ से, मेन मेथड से पास करेंगे, ठीक है। तो वो उसका length x dot length, array का length and I plus plus. फिर नीचे आते हैं, नीचे हम यहाँ पे टोटल को प्रिंट करते हैं, total is equals to total plus x i, x i, ठीक है। अब यहाँ पे जैसे अब यहाँ पे अगर हमें पास करना होगा, सपोज हमें क्या करना है, हमें कोई Array क्रिएट नहीं करनी है, हमें बस उस Array का क्या करना है, एक सारे एलिमेंट का, सारे एलिमेंट का सम प्रिंट करना है। तो हमें एक Array क्रिएट करना, पहले डिक्लेयर करना पड़ेगा, क्रिएट करना पड़ेगा, फिर इनिशियलाइज करना पड़ेगा, ये सारी चीज़ें। तो एनोनिमस Array क्या करता है, इन सारी हेडक से क्या होता है, परे होता है। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, किसी मेथड में हमें अगर पास करना है, जैसे सम मेथड है, यहाँ पे हमने सेम मेथड, सम मेथड बनाया, सम मेथड में हम उस एनोनिमस Array को क्या कर देंगे, पास कर देंगे। कैसे पास करेंगे, सिंपली यहाँ पे न्यू इंट, जो न्यू कीवर्ड यूज़ करेंगे, जो डेटा टाइप हमें यूज़ करना है, जिस डेटा टाइप का हमें वैल्यू यूज़ करनी है, वेरी सॉरी एलिमेंट्स यूज़ करने हैं, उस टाइप का डेटा टाइप हम लेंगे। फिर वन डायमेंशन Array हम यूज़ करें तो वन डायमेंशन के लिए सिंगल सिंगल स्क्वायर ब्रैकेट हम यूज़ करेंगे। एंड फिर उसके बाद हम यहाँ पे जो भी वैल्यू होंगे सारी वैल्यूज़ को हम यहाँ पे रख लेंगे, फिफ्टी सिक्सटी है ना, सारे सारे वैल्यूज़ को कर्ली ब्रेसेस के अंदर हम उसे रख लेंगे, ठीक है। यहाँ एक इंपॉर्टेंट चीज़ नोटिस करने वाली ये चीज़ है, हम अक्सर क्या करते थे जब हम Array क्रिएट करते थे तो न्यू के बाद जब इंट आता था, जो न्यू के बाद डेटा टाइप आता था, तो हम हैबिचुअल हो गए थे कि इंट जो भी डेटा टाइप है उसके बाद हम यहाँ पे साइज ज़रूर मेंशन करते थे। जैसे यहाँ पे चार ले रखा है हमने, चार चार एलिमेंट ले रखे हैं, तो यहाँ पे साइज चार नहीं रख चार नहीं रख सकते। क्यों नहीं रख सकते? क्योंकि हम यहाँ पे ऑलरेडी डायरेक्ट क्या कर रहे हैं, इनिशियलाइज। हमने सिंगल लाइन इनिशियलाइजेशन में देखा था कि हम जब जब हम डायरेक्ट इनिशियलाइज कर रहे थे तो हम वहाँ पे साइज मेंशन नहीं कर रहे थे, राइट। तो यहाँ पे साइज मेंशन नहीं करना है, यहाँ पे साइज नहीं देना है at the time of anonymous array creation. हम एनोनिमस Array क्रिएट करते वक्त साइज मेंशन नहीं करते, हम डायरेक्ट वो एलिमेंट रखते हैं। अब हमने जब इसे क्रिएट किया, हमने हमने यहाँ पे, तो ये ये जो हमारे पास है, ये इतनी चीज़ जो हमारे पास है, ये नथिंग बट एनोनिमस Array है, एक एनोनिमस Array. हमने इसमें इसे कोई नेम नहीं दिया, आप यहाँ पे देख सकते हो कोई डिक्लेरेशन नहीं है, यहाँ पे कोई डिक्लेयर नहीं है, कोई वेरिएबल इसके लिए डिक्लेयर नहीं किया गया, ये एक एनोनिमस Array है। जैसे ही इसका यूज़ खत्म हो जाएगा वैसे ऑटोमेटिकली क्या हो जाएगा, डिलीट हो जाएगा, ये खत्म हो जाएगा ना, रिमूव हो जाएगा मेमोरी से। अब इसे मैं प्रिंट करूंगा तो इस सम, इस Array में जितने भी एलिमेंट होंगे उनका सम प्रिंट हो जाएगा। आप यहाँ पे देखो जितने भी Array होंगे, जितने भी एलिमेंट होंगे उनके सम क्या हो जाएंगे, प्रिंट हो जाएंगे। हम, अच्छा प्रिंट मैंने किया नहीं ना, ओके सॉरी, तो मैं यहाँ पे प्रिंट कर लेता हूँ system dot out dot print line. तो मैं यहाँ पे प्रिंट कर लेता हूँ टोटल, टोटल को, टोटल में हमने स्टोर किया था, टोटल में प्रिंट कर लेता हूँ टोटल को। और फिर इसको मैं यहाँ पे एग्जीक्यूट कर लेता हूँ। आप यहाँ पे देखो 180 हमारा टोटल सम प्रिंट हो गया। तो हम इसको नॉर्मल ऐसे एवी नहीं यूज़ कर सकते, नॉर्मल एनोनिमस Array हम वहीं यूज़ करते हैं जहाँ हमें इंस्टेंट ज़रूरत होती है। जैसे हमें क्या हुआ, सम में हमें इंस्टेंट ज़रूरत थी एनोनिमस Array की, तो हम Array डिक्लेयर करने, करने जाते हैं, फिर उसके बाद हम उसे पास करते हैं, है ना। इसका, इसका अलग मेथड क्या होता, ऐसे बिना एनोनिमस Array को करने के, करने के क्या मेथड है। सपोज सबसे पहले हमें क्या करना था, सॉरी हमें क्या करना पड़ता, हमें पहले डिक्लेयर करना पड़ता इंट, है ना, Array वन डिक्लेयर करना पड़ता, वन नेम से डिक्लेयर करना पड़ता, फिर हमें इसे क्रिएट करना पड़ता, क्रिएट करते वक्त हमें इसमें साइज देना रहता, फिर उसके बाद वन बाय वन इनिशियलाइज करना रहता है ना, ये करना पड़ता। या फिर हम ऐसे कर सकते थे, वन लाइन डिक्लेरेशन कर सकते थे, थर्टी फोर्टी फिफ्टी सिक्सटी ऐसे कर सकते थे, है ना। ऐसे करते तो भी फिर उसके बाद Array हम यहाँ पे इसको Array पास करते हैं, यहाँ पे सिंपली Array पास करते, Array वन Array का नेम पास कर देते, तो ये पास होके हमारे पास यहाँ पे आ जाता है ना, यहाँ एक्स, एक्स एज Array मिल जाता, फिर हमें इसका सम मिल जाता, बात वही होती। लेकिन यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे क्या था, यहाँ पे हम डिक्लेयर कर रहे थे, एक वेरिएबल दे रहे थे, इस Array को एक वेरिएबल एक नाम दे रहे थे ना, ये ऑटोमेटिक डिलीट नहीं होगा। ये जब नाम हो गया, किसी की पहचान मिल जाती है तो वो एनोनिमस कैसा रह गया। यहाँ पे किसी ये ये एक एनोनिमस नहीं है, तो एनोनिमस के लिए ये इतनी चीज़ क्या होगी, एनोनिमस Array क्रिएट करने के लिए जब हमें इंस्टेंट ज़रूरत पड़ती है तभी हम एनोनिमस Array क्रिएट करते हैं, अदरवाइज नहीं, ठीक है। तो एनोनिमस Array था ये, और इसका कंक्लूजन वन ये था कि जब एनोनिमस Array क्रिएट करते हैं तो क्रिएट करते वक्त हम उसका साइज मेंशन नहीं करते हैं। ओके, सो अब हम नेक्स्ट वीडियो में अपना नेक्स्ट टॉपिक पढ़ेंगे। जो भी नेक्स्ट टॉपिक है हमारा नेक्स्ट टॉपिक है array element assignment and array, array variable assignment, ठीक है। ये दोनों टॉपिक हम कवर करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। सो आई होप आपके सारी एनोनिमस Array आपको समझ में आया हो ना। तो इसमें कोई भी डाउट हो आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप हमें बता देना। I will figure it out in the next video. Okay, so bye.